हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। आज हम लोग runge Kutta method of fourth order का न्यूमेरिकल देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि apply R K method of fourth order, solve function of dy upon dx equal to y square minus x square upon y square plus x square, ठीक, with the y at zero equal to one. हमको कंडीशन गिवन है, ठीक, इनिशियल कंडीशन हम लोग को गिवन है, at x equal to zero point two and x equal to zero point four, यानी कि दो x की वैल्यू गिवन है, ठीक, एक x की वैल्यू गिवन है 0.2, एक x की वैल्यू गिवन है 0.4। तो इस कंडीशन से हम लोग h की वैल्यू निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे? एक x की वैल्यू देखिए 0.2 और दूसरी देखिए 0.4, यानी कि इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो है 0.2। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, h हो जाएगा। तो हमको h पता चल गया है। और हमको क्या पता चला है कि जो x जीरो की वैल्यू होगी, ठीक, जो स्टार्ट हो रहा है वैल्यू, वो होगी x जीरो की वैल्यू जीरो से और y at zero equal to हमको वन, यानी कि क्वेश्चन में ये हमको गिवन है, हमको फंक्शन गिवन है x, x zero equal to zero की वैल्यू गिवन है, x zero y zero की इक्वल टू वन ये भी वैल्यू गिवन है, h हम लोग ने फाइंड कर लिया है और फंक्शन हमको क्वेश्चन में गिवन है, ठीक। नाउ हम लोग अब हम लोग ने h निकाल लिया है, x जीरो पता है, आप इससे हम लोग x वन निकाल सकते हैं, क्योंकि जो y1 की वैल्यू होगी वो किस रेस्पेक्ट में होगी, एट y की x1 के रेस्पेक्ट में होगी, ठीक। अगर हम लोग जो वैल्यू निकालेंगे, ठीक, जो अभी जो वैल्यू निकालेंगे y की, वो y at zero point zero two के रेस्पेक्ट में होगी, ठीक। अब कैसे x1 की वैल्यू कैसे निकालेंगे, आपको पता है x zero plus h होता है, x जीरो की वैल्यू पता है आपको जीरो और h की वैल्यू पता है जीरो पॉइंट जीरो टू, तो हमारी क्या आ गई, x1 की वैल्यू आ गई है जीरो पॉइंट जीरो टू, हमारी x1 की वैल्यू आ गई है, ठीक। हमको क्या क्या पता है, h की वैल्यू पता है, x जीरो की पता है, y जीरो की वैल्यू पता है, x1 की वैल्यू पता है और फंक्शन पता है। हम लोग अब runge Kutta method of fourth order apply करेंगे, ठीक। आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए runge Kutta method of fourth order का। के वन कैसे निकालते हैं, के वन निकालते हैं h function of x zero y zero, ठीक। एन की वैल्यू यहाँ पे क्या है, आपने जो फॉर्मूला पढ़ा होगा कि वहां पे होता है K one equal to h function of x n comma y n, तो यहाँ पे एन है वो जीरो से स्टार्ट हो रहा है, ठीक। नाउ एच की वैल्यू हम लोग ने यहाँ पुट कर दी function of zero comma one, ये हमारा क्या हो गया, एक्स हो गया, ये हमारा वाई है, ठीक। अब हमको फंक्शन गिवन है, फंक्शन क्वेश्चन में गिवन है, कह रहा है कि function of y square minus x square comma y square plus x square, ठीक। हमको x वैल्यू x और y पता है और यहाँ पे हम लोग पुट कर देंगे। इस पुट करने के बाद इस तरह आएगा और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा के वन की वैल्यू क्या आ गई, जीरो पॉइंट वन आ गया, के वन की वैल्यू आ गई। अब इसी के वन की वैल्यू की हेल्प से हम लोग के टू निकालेंगे। के टू का जो फॉर्मूला होता है h function of x zero plus h by two comma y zero plus K one by two अब इसी सब में हम लोग वैल्यू पुट करेंगे, ठीक। एच की वैल्यू जीरो पॉइंट टू है और इसमें हम लोग एच की वैल्यू जीरो पॉइंट टू है, इसको सॉल्व करेंगे, हमारा आ गया ये ओवरऑल, ये एक्स की वैल्यू आ गई जीरो पॉइंट वन और वाई की वैल्यू क्या आ गई वन पॉइंट वन। अब इसी को हम लोग फंक्शन में पुट करेंगे, ठीक। एच की वैल्यू है ये और ये फंक्शन है, ये फंक्शन हम लोग यहाँ पर पुट करेंगे तो हमारी क्या आ गई, के टू की वैल्यू आ गई zero point one nine six seven. अब इसी के टू की वैल्यू की हेल्प से हम लोग के थ्री निकालेंगे। के थ्री का जो फॉर्मूला होता है वो है h function of x zero plus h by two comma y zero plus h K two by two, ठीक। एच की वैल्यू हम लोग ने रख ली यहाँ पे, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारी एक्स की वैल्यू आ गई, वाई की वैल्यू आ गई, ठीक। अब एक्स वाई की वैल्यू कैसे आई, यहाँ पे हम लोग देखिए एक्स जीरो की वैल्यू क्या है, जीरो है, प्लस एच की वैल्यू क्या है, जीरो पॉइंट टू है, और इसको डिवाइड करेंगे टू तो हमारी ओवरऑल वैल्यू क्या आ गई एक्स की जीरो पॉइंट वन, ठीक। वाई की वैल्यू क्या है हमारे वन है, प्लस के टू की वैल्यू हम लोग को पता है zero point one nine six seven divided by two, solve करेंगे तो हमारी ये वाई की वैल्यू आ गई, ठीक। और इसी वाई की वैल्यू हम लोग फंक्शन में पुट करेंगे, इसमें पुट कर दिए हम लोग, देखिए ये वैल्यू हम लोग ने इसमें पुट कर दी और सॉल्व करेंगे तो हमारी क्या आ गई, के थ्री की वैल्यू आ गई। अब के थ्री की वैल्यू आ गई तो इसकी हेल्प से हम लोग के फोर निकाल लेंगे। के फोर का फॉर्मूला होता है h function of x zero plus h comma y zero plus k three, ठीक। एक्स जीरो की वैल्यू क्या है जीरो, एच की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट टू, और इसकी सॉल्व करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई। अब वाई की वैल्यू पता है हमको वन है, के थ्री की वैल्यू पता है zero point one nine six seven, solve करेंगे हमारी वाई की वैल्यू आ गई। अब इसी वाई की वैल्यू हम लोग फंक्शन में पुट करेंगे तो हम सॉल्व करेंगे इसको, ये फंक्शन में पुट की हम लोग ने, ये हमारा क्या है वाई स्क्वायर, ये हमारा x square, y square minus x square और y square plus x square, solve रखेंगे वैल्यू, हमको सॉल्व करेंगे, हमारी क्या आ गई के फोर की वैल्यू आ गई। हमको चारों के की वैल्यू पता चल गई, k one k two k three k four की वैल्यू। हम लोग इससे के की वैल्यू निकाल सकते हैं। के की वैल्यू कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला पता है हम लोग को, k one plus two k two plus two k three plus k four divided by six, solve करेंगे हमारी के की वैल्यू निकल के आ गई। अब के की वैल्यू निकल के आ गई, हम लोग अब यहाँ पे के वन वाई वन की वैल्यू निकालेंगे। वाई वन के फॉर्मूला को पता होना चाहिए, y one plus one equal to y n plus k. हम लोग एन को पता है, एन क्या है जीरो है, plus one equal to y zero plus k, ठीक। तो सॉल्व करेंगे और तो ये y one equal to y zero plus k, y zero की वैल्यू पता है वन होगी, के की वैल्यू हमको निकाल ली है zero point one nine six zero, तो सॉल्व करेंगे तो हमारी क्या आ गई, वाई वन की वैल्यू आ गई। वाई वन की वैल्यू ये है, वाई वन की वैल्यू ये आ गई, y one equal to y at zero point two की वैल्यू हम लोग यहाँ फाइंड कर ली, क्या है one point one nine six zero, ये हमारी क्या है वाई वन की वैल्यू है, ठीक। अब हम लोग आगे और मूव करेंगे क्योंकि हमको x की वैल्यू दो गिवन है, कौन सी, x zero comma two given है और x की वैल्यू गिवन है जीरो पॉइंट फोर। अब हम लोग y की वैल्यू निकालेंगे at zero point zero four, zero point four पे, ठीक। तो उसके लिए हम लोग एक्स वन के हम लोग ने ऑलरेडी वैल्यू निकाल रखी है, क्या एक्स वन कैसे निकालते हैं एक बार और बता देते हैं। X one equal to x zero plus h, zero, x zero की वैल्यू कितनी है जीरो है, एच की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट टू है और एक्स वन की वैल्यू यहाँ से निकल आएगी जीरो पॉइंट टू, ठीक। तो हम लोग ने एक्स वन की वैल्यू हम लोग को पता हो गई, वाई वन की वैल्यू अभी निकाली हम लोग ने, एच एच की सेम वैल्यू रहेगी, फंक्शन हमको क्वेश्चन में ही गिवन है। अब इससे फिर से हम लोग runge kutta method का इस्तेमाल करेंगे, के वन की निकालेंगे वैल्यू, के वन की वैल्यू यहाँ निकालेंगे तो हमारी आ गई के वन की वैल्यू निकल के आ गई। इसी के वन की वैल्यू की हेल्प से हम लोग क्या निकालेंगे, के टू की वैल्यू निकालेंगे। हम लोग इसको के टू की फॉर्मूले में पुट कर देंगे। के टू का फॉर्मूला होता है K two equal to H function of X one plus H by two comma Y one plus K one by two. Solve करेंगे, फंक्शन पुट कर, वैल्यू पुट करेंगे तो हमारी ये आ गई के टू की वैल्यू निकल के आ गई। अब इसी के टू की वैल्यू की हेल्प से हम लोग के थ्री निकालेंगे। के थ्री का फॉर्मूला सेम होता है, लास्ट में हम लोग यहाँ पे के टू बाई टू लिख देते हैं वाई में और हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, हमारी क्या आ गई के थ्री की वैल्यू निकल के आ गए। अब इसी के थ्री की वैल्यू के हेल्प से हम लोग के फोर निकाल लेंगे। के फोर का जो फॉर्मूला होता है K four equal to H function of X one plus H comma Y one plus K three, यहाँ पे पुट करेंगे तो हम लोग के फोर की वैल्यू निकल के आ गई। अब हमारे पास चार वैल्यू आ गई, K one, K two, K three, K four की। फॉर्मूला होता है के निकाल लेंगे हम लोग, फॉर्मूला होता है K one by K one plus two K two plus two K three plus K four divided by six, ठीक। हमारी क्या आ गई, ये के की वैल्यू निकल के आ गई। अब के की वैल्यू की हेल्प से हम लोग क्या निकालेंगे, वाई टू की वैल्यू निकालेंगे। आपको फॉर्मूला पता है कि Y N plus one equal to Y N plus K. N क्या, एन क्या है, हम वहाँ वन है, one plus one equal to Y one plus K, ठीक। Y two equal to Y one plus K, ठीक। वाई वन के ऑलरेडी हमको पता है वैल्यू क्या है, वाई वन के ऑलरेडी हम लोग को पता है, ऊपर से देख लेते हैं हम लोग वाई की वैल्यू क्या है। देखिए वाई वन की वैल्यू क्या है, ये देखिए वाई वन की वैल्यू क्या है one point one nine six zero, ठीक। वाई वन की वैल्यू क्या है one point one nine six zero plus K की वैल्यू अभी हम लोग ने निकाली क्या है zero point one seven nine two, और उसको सॉल्व करेंगे तो हमारी क्या आ गई वाई टू की value one point three seven five two. ये हमारी वैल्यू आ गई किस पे, एट वाई टू की वैल्यू आ गई किस पे, वाई एट जीरो पॉइंट फोर के एक्सपेक्ट में, और यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यही हमारा runge Kutta method of fourth order का आंसर है। Thank you everyone.